अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं aslam alam और आप देख रहे हैं Gulf Xpert. दोस्तों, इस वीडियो में आप लोगों के दो सवाल का जवाब देने वाला हूं। पहले मैं आप लोगों के साथ में सवाल शेयर कर देता हूं। आप में से किसी भाई ने पूछा है, दो दिसंबर के बाद बिना टिकट वालों को भी कतर जाने की इजाज़त होगी, अगर टिकट नहीं बनाएंगे तो Hayya card कैसे बनेगा, इस भाई का पूछना है। जबकि दूसरा सवाल यह है कि इसमें कहना है इस भाई का कि मेरा भाई का जो फ़्लाइट पंद्रह नवंबर को है, कंपनी वाले उसको घर भेज रहे हैं, लेकिन मेरा भाई जो घर नहीं जाना चाहता है, मेरा भाई चाहता है कि कतर में भाग करके तीन महीना तक काम करे, इसके ऊपर में आप कुछ बताइए। तो दोस्तों, आप लोगों ने सवाल सुन लिया, आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं कि जवाब सुन करके ही जाएं। हो सकता है कि इस तरह का मैटर आपके साथ भी आ सकता है या आपके किसी जानने पहचानने वाले के साथ में आ सकता है। अगर आपके पास में जानकारी रहेगी तो इस वीडियो को वहां तक आप फॉरवर्ड कर सकते हैं। तो चलिए हम दोनों सवाल का जवाब दे देते हैं। पहले जो हम पहला सवाल का जवाब देंगे जिसमें पूछा गया था कि अगर वर्ल्ड कप का टिकट परचेज नहीं करते हैं तो जो है कैसे जा सकते हैं कतर, Hayya card कैसे बनेगा। तो इसका जवाब यह है कि कुछ दिनों पहले कतर गवर्नमेंट की तरफ से कहा गया था कि जिन लोगों के पास में वर्ल्ड कप को देखने के लिए टिकट नहीं है, ऐसे लोग भी Hayya card बनवा कर जा सकते हैं। तो Hayya card ऐसे बनेगा कि आपको कतर में रहने के लिए जितना दिन आप कतर में रुकेंगे तो उतने दिनों तक के लिए आपको एकोमोडेशन बुक करना पड़ेगा। एकोमोडेशन बुक करने के बाद में आपका Hayya card बन जाएगा। अगर इस तरीके से आप Hayya card बनाते हैं तो इसका चार्ज आपको पाँच सौ रियाल लगेगा। पाँच सौ रियाल चार्ज वाली बात मुझे एक जगह नजर आई थी। हैया का जो वेबसाइट है वहीं पर आपको एकोमोडेशन बुक करने की भी सहूलत मिल जाएगी। तो दोस्तों, इस तरह भी आप कतर जा सकते हैं। कतर जाने के बाद में सिर्फ आप वर्ल्ड कप के मैचेस को नहीं देख पाएंगे, बाकी जो है वहाँ पर जो भी फंक्शन होगा, जो भी एक्टिविटीज़ होगी, सारी चीज़ों से आप इन वहाँ पर इंजॉय कर सकते हैं। अगले सवाल में जो भाई ने पूछा था कि मेरे भाई का फ्लाइट पंद्रह नवंबर को है, उसकी कंपनी तीन महीना के लिए ज़बरदस्त उसको घर भेज रही है, मेरा भाई भाग कर काम करना चाहता है, तो इसके बारे में बताइए। तो मैं आपको यहाँ पर सजेशन देना चाहूँगा कि अपने भाई को घर भेज दीजिए, लेकिन भाग करके काम करने का सजेशन मत दीजिए। अगर आपका भाई कंपनी से भाग जाता है तो कंपनी वाले आपके भाई के खिलाफ बला हरूब लगा देंगे और इस तरह आपके भाई का करियर कतर से हमेशा के लिए ख़त्म हो सकता है। आप अगर चाहें तो कंपनी वाले से रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि मुझे तीन महीना के लिए जो है छः महीना के लिए आरा दे दीजिए, मैं दूसरी कंपनी में जाकर के काम करना चाहता हूँ। जब आपकी कंपनी में काम आ जाएगा तो मैं वापस आ जाऊंगा। या ये कि आप उस कंपनी से बात कर सकते हैं चेंज के लिए भी। अगर कंपनी तैयार होती है तो ठीक है, अगर कंपनी वाले तैयार नहीं होते हैं तो आप अपने भाई को घर भेज दें, लेकिन भाग करने का काम उसको मशवरा मत दें। अगर एक बार तो आपका भाई भाग गया तो आप ये समझ लीजिए कि आपके भाई का करियर कतर में हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। पुलिस उसको कब पकड़ करके घर भेज देगी कोई ठीक नहीं है। लेकिन कंपनी वाले जिस तरह उसको घर भेजना चाहते हैं, अगर वो उस तरीके से जाता है तो कतर उसको वापस आने के लिए उसका रास्ता खुला रहेगा, रास्ता बंद नहीं होगा। लेकिन कंपनी छोड़ करके भागने की सूरत में अगर बला गुरूब लग जाता है और इस तरह वो कतर से बाहर जाता है तो कतर उसके लिए हमेशा बंद हो जाएगा, या ये कि जाने के टाइम में बारह हज़ार रियाल फाइन पे करना होगा। तो मेरे लिए आपका मशवरा यही है कि चार पाँच हज़ार रियाल कमाने के लिए इतना बड़ा रिस्क मत लें और इस तरह की गलती को मत दोहराएं। आप चाहें तो कंपनी वाले से साफ साफ बात कर सकते हैं कि अगर आपको वर्कर की ज़रूरत नहीं है तो आप इसी वक्त जो है कैंसिल भेज दें, ताकि मेरा भाई फिर से दूसरा वीज़ा में कतर वापस आ सके। तो दोस्तों यही थी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ ज़रूर पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक करके आगे शेयर करना मत भूलें। वीडियो को देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।